Hello student, good evening, welcome back. So our question is y varies directly as x plus 3 and y is equal to 8 when x is equal to 1। ठीक है, y के बीच में कुछ रिलेशन दिया है और y और x का वैल्यू दिया है। फिर बोला गया x varies inversely as z, x inversely vary करता है z पे और x is equal to 2 when z is equal to 6। Find the relation between y and z। तो y और z के बीच में रिलेशन क्या होगा ये बोला गया है। ठीक है, जैसे यहाँ अगर हम देखें तो पहले बोल दिया गया y varies directly, y directly vary करता है मतलब डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है किस पे, x प्लस 3 पे। ठीक है, तो ठीक है, इसमें रेशियो वगैरह कुछ निकालने नहीं बोला ना, तो इस बार हम लोग को मानना पड़ेगा इक्वेशन तब। तो इक्वेशन क्या हो जाता है, जब भी डायरेक्ट, जैसे फिजिक्स वगैरह हम लोग पढ़ें कि डायरेक्टली प्रोपोर्शनल रहता है तो यहाँ एक कांस्टेंट लगाया जाता है, तो y इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, के एक्स प्लस 3 ऐसे मान लेते हैं। ठीक है, ये आ गया। अच्छा, और दूसरा देखें तो दूसरा क्या बोलता है, x varies inversely as z, x जो है इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है z से, तो मतलब वन बाई जेड हो गया ये। तो x इज इक्वल टू क्या आ जाएगा, यहाँ भी हम लोग को कांस्टेंट लगाना होगा, लेकिन ये अलग रिलेशन है इसलिए इसमें अलग कांस्टेंट कोई लगेगा। तो मान लेते हैं इसमें m मान लेते हैं, m और क्या हो जाए हम लोग का one by Z, m one by Z था ना, तो m बाई जेड हो गया, ये क्या हो गया m बाई जेड। ठीक है, आगे क्वेश्चन में क्या दिया गया, when z is equal to six, z जब 6 होता है, अच्छा यहाँ, and y is equal to eight when x is equal to one, x one होने पे y क्या आता है 8 आता है। ठीक है, तो ऐसा करते हैं x को 1 डालते हैं और y के जगह 8 डालते हैं इस वाले इक्वेशन में, फर्स्ट वाले में, तो क्या आता है देखते हैं। तो y के जगह 8 रखेंगे तो क्या हो जाए, 8 इज इक्वल टू के और x प्लस 3 के जगह क्या आ जाएगा हम लोग का, x के जगह 1 रखना है तो 1 प्लस 3 आ जाएगा हम लोग का k इंटू फोर, तो k बराबर आ जा रहा है, k इज इक्वल टू आ गया कितना 2, k is equal to 2 आ गया। मतलब हम लोग बोल सकते हैं ये जो ऊपर वाला रिलेशन था इसमें हम लोग k को हटा करके इसके जगह 2 रख सकते हैं। ठीक है, वो बाद में आया, ठीक है, पहले ही नहीं लिखे थे। फिर दूसरा देखें तो यहाँ क्या है हम लोग का, आगे बोलता है z x is equal to two, z is equal to six, x two और जेड सिक्स बोला गया, तो एक्स टू और जेड सिक्स डालेंगे इसमें तब क्या होगा, two is equal to m by six, क्या आ जाए हम लोग का, एक्स टू और जेड की जगह 6 रखना है तो एम बाई सिक्स हो जाएगा, तो एम बराबर क्या आ जाएगा 12, एम बराबर 12 ये आ गया, एम बराबर 12 आ गया। ठीक है, यहाँ तक तो हो गया। अब एम को 12 अगर पुट करेंगे तो इसमें क्या आ जाएगा, x बराबर आ जाएगा हम लोग का, x बराबर आ जाएगा 12 बाई जेड। ठीक है, 12 बाई जेड आ गया x का वैल्यू। अब x का वैल्यू भी आ गया है और y का वैल्यू भी फाइंड करने क्या बोला गया है, सॉरी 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 कुछ गलत किया क्या, हाँ ठीक है, सही है। अब हम लोग को फाइंड करने क्या बोला गया है, find a relation between y and z. Y और जेड के बीच में रिलेशन फाइंड करने बोला गया है। तो y और जेड के बीच में रिलेशन कैसे फाइंड करें, तो y और जेड के बीच में रिलेशन x, देखो x हम लोग दोनों में है कॉमन, x दोनों इक्वेशन में क्या है, ये दोनों इक्वेशन में x कॉमन है, तो x को ही एलिमिनेट कर देते हैं। तो क्या करते हैं कि x के जगह हम लोग रिप्लेस कर देते हैं ट्वेल्व बाई जेड ऊपर वाले इक्वेशन में। तो y इक्वल टू क्या हो जाएगा, टू, y इक्वल टू क्या आ जाएगा, टू, x के जगह क्या रखने बोले हम, ट्वेल्व बाई जेड और प्लस क्या था थ्री, ठीक है। फिर से देख लो यहाँ y इक्वल टू क्या था हम लोग का, टू एक्स प्लस थ्री, ठीक है। और हम लोग क्या किए, x के जगह रिप्लेस कर रहे हैं ट्वेल्व बाई जेड, x के जगह ट्वेल्व बाई जेड, तो रिप्लेस करते हैं, देखते हैं क्या आता है। अब इधर y बराबर क्या जा रहा है हम लोग का, टू से मल्टीप्लाई किए तो टू इंटू ट्वेल्व क्या हो गया, ट्वेंटी फोर बाई जेड, और टू थ्री जा सिक्स आ गया। रिलेशन देखो ये आ गया, लेकिन अब देखते हैं रिलेशन किस फॉर्म में दिया गया, थोड़ा देख लेते हैं ऊपर। तो y minus six by x इस तरह से z y माइनस सिक्स, ठीक है, थोड़ा इसको सॉल्व करते हैं। और अच्छा सिक्स कुछ था ना उधर y के साथ, तो क्या करते हैं सिक्स को इधर ले आते हैं, तो इधर आ जाएगा y माइनस सिक्स, ठीक है। इधर क्या बच गया हम लोग का, ट्वेंटी फोर बाई जेड, ठीक है। तो जेड को उधर ले जाएं क्या, z into y minus six बराबर ट्वेंटी फोर, ऐसा है क्या, z into y minus six is equal to twenty four, देख लेते हैं ऐसा कुछ अगर होगा तो। Z into y minus six is equal to twenty four, ये D option, z is z into y minus six is equal to twenty four, तो ये वाला हम लोग का ऑप्शन हो जा रहा है कौन सा, डी ऑप्शन। आई होप सारा स्टेप क्लियर होगा, कहीं डाउट तो नहीं है। कोई ऐसा स्टेप जो डिफिकल्ट हो तो उसको रिपीट कर देते हैं, बताते हैं, ठीक है। बस इसमें बस यही सिंपल ध्यान रखना है कि डायरेक्टली प्रोपोर्शनल में क्या हो गया, और जब कांस्टेंट लगाते हैं बस ये कंसेप्ट पता रहेगा, कांस्टेंट निकाल देना है। फिर दो इक्वेशन है, दोनों इक्वेशन में एक्स हम लोग का कॉमन दिख रहा है, बस दोनों इक्वेशन को इक्वेट करने के लिए क्या करना होगा, एक्स को रिमूव करके इक्वेट कर दिए हम, ठीक है, या तो सब्सटीट्यूशन लगाएं या फिर एलिमिनेशन, ठीक है। तो इस तरह से हम लोग का ये आंसर आ जाएगा डी, ठीक है। तो सारा डाउट क्लियर होगा, ठीक है। कहीं अगर डाउट अभी भी रह जाए तो फिर टाइप कर सकते हो चैट बॉक्स में, ठीक है। और सेशन अच्छा लगा हो तो लाइक सेशन वीडियो को लाइक ज़रूर करें, ठीक है, और चैनल सब्सक्राइब जरूर करें। Okay, bye, all the best.